पियम मोदी आज तीसरी बार शपत लेने जा रहे हैं। उनके साथ उनके काबिनेट के मंतरी भी शपत लेए। शूत्रों की मताबिक अमिट्शा, राजनाथ सिंग, नितीन गटकरी, पियूश, गोयल, अश्वनी वैशनो, निर्मला सितारमन और मनसुक मांडविय जैसे वरिश नेताओ की जगह नई सरकार में पक्की मानी जा रही है। अगर जिन चहरों को इस बार मोधी कैबिनेट 3.09 में शामिल नहीं किया गया, उनकी लिस्ट चौकाने वाली है। और इसके लाव आजय मिर्श्वाटेनी, शुभास सरकार, जौन मिरला, भारती पवार, रावसाय दानबे, और कपिल पाटिल, नरायन राणे, भगवत कराड, अश्वनी चौबे, स्मृती राणे और अनुराग छाकुर शामिल है। आपको बता दे कि मंत्री पत के लिए नामित नरेन मोदी की नए मंत्री परशित में भाजबा के नेता मनुहरलाल खटर, शिवराज सिंग शोहान, भी संजय कुमर और रवनीत सिंग, बिट्टू जैसे नए चेहरों को जगा मिल सकती है। और आपको बता दे रवीवार शाम भाजबा के वरिश नेता मोदी प्रधान मंत्री पत की शपत लेगे। मोदी मंत्री परिशित के गठन से पहले नेताओं को चाय पर बुलाते हैं और फिर कमाबेश वही चेहरे मंत्री पत की शपत लेते हैं। हालकि संभावित मंत्रियों के बारे में अभी तक कोई अपराधिक टिपड़ी नहीं की गई है। तो वही उत्तरपदेश से भाशपर साथ सत जितिन प्रशाद और महराष्ट से रक्षा खटसे के भी नई सरकार का हिस्सा होने की संभावना है। खटसे ने मीडियर से पुष्टी की है कि उन्हें सरकार का हिस्सा बनने के लिए फोन आया है। तिसीतर अमन, सर्बनद, सोनेवाल और किरन, रेजीजू भी शपत लेगे। भाशपर के भीतर ऐसी अटकले है कि पार्टी के अध्यक्ष जेपी नेटा को भी सरकार में वापस लाया जा सकता है। जिनका विस्तारित कारेकाल इस महीने के अंत्र तक समाप्थ हो जाएगा। पियमोदी के पहले कारेकाल ने मंत्री परशित के सदस्य थी, वो केंद्र स्वास मंत्री भी रह चुके हैं। तो यहीं सयोगी दलों जैसे तेलगू देश्वंपाटी की राम मोहन न्याडू और टंदर शेख पेबासानी चंता दल के ललन सिंग और रामना ठाकूल के अलावा लोक्षन शक्ती की चिराग पास्वान और हिंदुस्तानी अवाम मोच्षा के जितन राम मान्शी और चंत बुले